तूरी अपका स्वागत है कुख वित नीती में तो फ्रैंड आज हम बना रहे हैं जैली स्लाइस केक बहुत ही टेस्टी केक है और बच्चों को स्लाइस यूब हैं बहुत पसंद आता है और बहुत soft भी होता है कुछी देन में बन जाता है तो क्यों न हम इसको ट्राइ करें इस children's टेपर तो चलिए ट्राइ कर लेते हैं तो सबसे पहले हम त्यारी कर लेते हैं तो यहां पर हमने लिया है cake team जिसको मैंने अल्रीडी oil से grease कर लिया है और अब हम डाल रहे हैं इसमें मैदा जिसको हम चारो तरफ इसकी dust कर देंगे इस तरही के से चाहे तो अब बटर पेपर भी डाल सकते हैं लेकिन बटर पेपर हल्किसी के पास नहीं होता है तो इस लिए हम यह extra जो हो है मैदा वो निकाल देंगे यह हम साइड रख देते हैं अब लेते हैं हम यहाँ पे आप टूटी फूटी भी ले सकते हैं टूटी फूटी केक बनाने के लिए यहां फिर मैं यहाँ पर ले रही हूँ फ्रू जाली तो बहुत अच्छा और टेस्टी केक बनता वह तो यह मैंने लगभग बॉना कप ले लिया है और इसमें डाल रही हूं, एक चममच मैंदा और उसको इनच से मिक्स करऊचीँ तो मैंने इसमें डाल दिया है मैदा, और अलग कर देते हैं, रेते हैं बाउन और इसमें डाल लेते हैं हम half cup food oil यह हमने लिया है refined oil आप olive oil या कुछ भी जो आपको food oil जो भी अच्छा लगता है refined butter वो आप ले सकते हैं तो मैंने ले लिया है 3-4 cup लेंगे हम इसमें sugar powder यानि चीनी को हम इसको पीस लेंगे और यह हम परन कप ले लेंगे अच्छे से mix कर लेते हैं अगर आप oven में बना रहे हैं तो उसको preheat कर लेंगे एक मिर्ट के लिए और 180 डिग्री पर उसको set कर लेते हैं जीसे हमें 40 मिर्ट के लिए उसमें यह रख और अगर आप इसको कड़ाई में या किसी बटर में बना रहे हैं तो आप उसमें भी इसको लब उसको भी कर लेंगे तो यह अच्छे से mix कर दिया आप डाले हम आदा कब भूद लिया है नॉर्मल टैंपरिचर पर डालेंगे इसके अंदर अब ले ले रहे हैं विनेगर त डाल दिया है और आप चाहें तो इसमें लैमन जूस भी एड कर सकते हैं अच्छे से mix करेंगे और अब ले ले रहे हैं हम यहाँ पे वन एंट हाफ कफ मैदा जिसको मैंने च्छान लिया है और थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे कोई भी इसमें काठी नहीं होनी हैं आप चाहें तो सोड़ा वेकिंग सोड़ा और मैंने को एक साथ मिला सकते हैं चाहें आप इस तरीके से यूज करने जैसे आपको इजी लगे आप इनको अलग से छान के रख सकते हैं श्टेर से चाह साथ साथ चान ले एज और अच्छे से हम इसको mix करेंगे अब यह थि अच्छे से हमने mix कर लिया है मैंने इसमे वन फूट कप और मिल्क एड किया था एक चमच हम डाल रहें हैं बेकिंग पॉडर और वन फोड इसको हम डालेंगे इसमें बेकिंग सोड़ा और अगर आप चाहते हैं इसको थोड़ा कलर फुल बनाना तो आप कलर फुल बना सकते हैं और प्लेन चाहें तो प्लेन भी रख सकते हैं यहां पर यह मैंने लिया है एक पिंच कलर और कुछ बूंदे वैनिला एसेंस मैंने इसमें एड कर दिया है और अब हम एक ही डारेक्शन में तो मिक्स करते हो चलाएंगे क्योंकि जब हम सोड़ा या वेकिंग सोड़ा मैंने जैली जहांब है मैता इसके अंडर यह मे सबस्क्राइन जैली के सी क्वानी के लिए इसके उपर डालने के लिए तोछा है नो बचाने लिए यह आई नेकमी कलुन में इसमें क्लम हर तो खोर जलिए ने ना जाय कि गोशandum में जाहां जाएंगे थोड़ा सा मेरे बैटर प्रचिया था तो मैंने डाल दी एक मंग में और अब हम इसको सेट करके और आप चाहें तो इसको कड़ाईयां पैनल मतलब जो बड़तन है उसमें भी रिट करके इसको रख सकते हैं आप पहले 20 मिनिट्स रखे उसके वाद आप चेक करें और फिर क्योंकि हर गैस का ओवन का टाइमिंग स्पीड ठोड़ी चेंज होती है तो अपने ओवन के हिजाब से रखें अभी मैं इसमें 20 मिनिट्स रख रही हूं फिर हम चेक करेंगे देन आगे इसका टाइम बढ़ा लेंगे तो रख लेते हैं तो यह मैंने ओवन से निकाल लिया ह और अच्छे से यह कोख हो गया है मैंने स्टिक डाल के देख लिया है बिल्कुल क्लीन स्टिक आई है और आव हम इसको ठंडा होने देते हैं ताकि जो साइड है वो छूट जाएगी और नाइफ की हर्फ से हम साइड से इसको करके निकाल लेंगे तो अभी हम इसको ठंडा ह हमेरे देते हैं और नौर्मलन Темरebacks पर के तो यह हमारा के कर थंडा हो गया है और नाइफ की हर्फ से साइड से इस तरी के से छोड़ा लेते हैं और इसको डी मоїल्ट करेंगे यह हमारा डी मोल्ड हो चुका है और अब हम करेंगे स्लाइस तो स्लाइस कट कर लेते हैं तो यह मेरे जैली स्लाइस केक बन कर त्यार हो गए है आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया हमारा स्लाइस बन कर त्यार हुआ है बहुत ही सॉफ्ट है, स्पंजी है बच्चों को बहुत ही पसंद आता है केक और टूटी-फूटी यह जैली केक तो बहुत पसंद आता है बढ़नाते हुए ध्यान लखना है और मैं एक आपको विशेश बात बता दू कि अगर हम इसमें टूटी-फूटी एड़ करते हैं तो वह हमारी जैसे हम डालेंगे वैसे दूसरा अगर हम जैली यूज़ कर रहे हैं इसमें तो जैली थोड़ी मैल्ट होके फैल जाती है देख रहे हैं जैसे कि मैल्ट होके केक उपर थोड़ी फैल गई है लेकिन इसका टेस्ट थोड़ा अलग होता है देखने में लुक पाइस थी थोड़ा अलग होता है और कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए थैंक्यू